Hello friends, welcome to Unacademy. इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ Mass Spectrometry के बारे में। तो ये वीडियो देखने के बाद Mass Spectrometry का Principle, Instrumentation, Working सारा ही चीज अच्छे से, बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो इसके लिए एक एग्जांपल लेते हैं। मान लो मेरे हाथ में कुछ क्या है, क्या है ये? बॉल है? नहीं, ये बॉल नहीं है, ये इलेक्ट्रॉन है। इसमें एक देखो, एक छोटा सा भी इलेक्ट्रॉन है। ये ऐसे इसको उछालेंगे तो बहुत जोर से उछलता है, काफी मजबूत है। और बाकी वाले तो काफी हल्के इलेक्ट्रॉन है, ये देखो वो उछल के आया भी नहीं। तो अब क्या हो गया, मान लो इन इलेक्ट्रॉन्स का बम्बार्डमेंट हम लोग किसी एक पर्टिकुलर मॉलिक्यूल में करते हैं। मान लो यहाँ पर साइड में मेरा दीवार है जो आपको दिख नहीं रहा होगा, इसमें मैं इन इलेक्ट्रॉन्स को फेंक करके मारूं, एक तरीके से इलेक्ट्रॉन का बम्बार्डमेंट होगा ये इस तरीके से। तो सब इलेक्ट्रॉन जाकर के चोट पहुंचाएंगे। और ये जो वाला इलेक्ट्रॉन है, ये जो छोटा वाला इलेक्ट्रॉन, इसको कुछ ज्यादा ही चोट पहुंचाता है दीवार को, मतलब दीवार में हल्का सा ये एक रफ सरफेस बना देता है। तो उसमें होता क्या है, जो मॉलिक्यूल होता है उसमें जब इलेक्ट्रॉन का बम्बार्डमेंट होता है, जिसका रिप्रेजेंटेशन आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, तो इलेक्ट्रॉन का बम्बार्डमेंट होता है, तो जो इलेक्ट्रॉन, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन जाते हैं, उसमें से एक इलेक्ट्रॉन उस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल में से अंदर घुस करके एक और इलेक्ट्रॉन को खींच करके अपने साथ बाहर ले आता है और खुद भी बाहर आ जाता है। तो मॉलिक्यूल में से एक इलेक्ट्रॉन खींच करके बाहर आए तो जो मॉलिक्यूल M है उसमें एक पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, क्योंकि वहां पर से एक इलेक्ट्रॉन और बाहर निकल गया। किसी भी मॉलिक्यूल में से एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दो तो वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है। तो M से M plus बन गया और M plus के साथ एक डॉट भी लिखते हैं ऐसे छोटा सा, ठीक है, जो फ्री रेडिकल होता है, क्योंकि लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है किसी भी मॉलिक्यूल में, तो उसका एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया, तो M plus और साइड में उसको डॉट लिख देते हैं, dot is for free radical. तो जो M plus होता है उसमें फर्दर फ्रेगमेंटेशन हो सकता है, M1, M2, M3 इस तरीके से। मान लो इस रिप्रेजेंटेशन में दिखाया गया कि जो M plus है उसमें से कुछ मॉलिक्यूल और फर्दर फ्रेगमेंट हो गए और टूट गए, किसमें, M1 में और M2 में। जब M1 और M2 में टूटेंगे तो M1 plus बनेगा, M2 plus बनेगा, साथ में M1 free radical बनेगा, M2 free radical बनेगा, जो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो जितने भी हम लोग के पास यहाँ पर पॉजिटिव आयन आए, चाहे मॉलिक्यूलर आयन हो जिसको हम लोग M plus बोल रहे हैं, चाहे M1 plus हो, चाहे M2 plus हो, जो भी पॉजिटिव आयंस हैं वो फर्दर मास एनालाइजर में जाएंगे और मास एनालाइजर में वो सेपरेट आउट हो जाएंगे, मतलब M plus detect होगा, M1 plus detect होगा, M2 plus detect होगा, अलग-अलग तरीकों, मतलब अलग-अलग टाइमिंग में वो डिटेक्ट होगा और उनके पीक्स आ जाएंगे। यही इसका Principle है। जो हमारे पास M1 free radical, M2 free radical आ रहा है जिसमें पॉजिटिव चार्ज नहीं है, Mass Spectrometry में वो आगे नहीं जा पाते हैं और उनका कोई भी डिटेक्शन नहीं होता है। तो जो पॉजिटिवली चार्ज आयन है वही Mass Spectrometry में डिटेक्ट होते हैं। और Mass Spectrometry से हम लोग किसी भी कंपाउंड का, मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर वेट डिटरमाइन कर लेते हैं, and it is one of the most accurate method in analytical chemistry. ये सबसे ज्यादा एक्यूरेट मेथड होता है। ये इसका Principle हो गया। अब हम लोग बात कर लेते हैं Instrumentation की। I hope ये वीडियो देख करके आपको बहुत मजा आ रहा होगा। यदि आपको gpat या फिर pharmacist या फिर ड्रग्स इंस्पेक्टर का preparation करना है तो हमारे कोर्सेस अवेलेबल हैं अनअकैडमी में, सारे कोर्सेस का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। And if you are using my coupon code that is doctor P K ten, then you will be getting additional discount on all the courses. तो आपको एकदम मजेदार तरीके से बहुत अच्छे से अपना करियर के लिए प्रिपरेशन करना है, then you must join our courses. अब आते हैं हम लोग टॉपिक में वापस। तो जब भी हम लोग Mass Spectrometry के Instrumentation की बात करते हैं तो वो इस तरीके से दिखता है, उसका जो रिप्रेजेंटेशन है एक तरीके से बंदूक का नली जैसा दिख रहा है ना। तो इसमें अलग-अलग कंपार्टमेंट होते हैं। तो बेसिकली इस बंदूक के नली को हम लोग पांच पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पांच स्लिट होते हैं इसमें, slit A, B, C, D और ई। तो पांच स्लिट मिला करके चार कंपार्टमेंट बनाते हैं। ए और बी के बीच का जो कंपार्टमेंट होता है उसको हम लोग बोलते हैं सैंपल वेपोराइजेशन कंपार्टमेंट। बी और सी के बीच का जो कंपार्टमेंट होता है वहां पर उसको हम लोग बोलते हैं आयनाइजेशन चैम्बर। वहां पर आयनाइजेशन का काम होता है, मतलब जो एम है वो एम प्लस में कन्वर्ट होता है, ये वहीं पर होता है, ठीक है। जो तीसरा चैम्बर होता है सी और डी के बीच में, वो होता है आयन एक्सेलरेशन चैम्बर। और जो चौथा चैम्बर होता है डी और ई के बीच में, वो होता है मास एनालाइजर। वही मास एनालाइजर के बाजू में मैग्नेट भी लगा होता है, जिस मैग्नेट की वजह से जो मॉलिक्यूल्स है, जो M plus, M one plus, M two plus, उसमें डिफ्लेक्शन होता है और वो मैग्नेट अपना ऐसे मैग्नेटिक फील्ड वहां पर देते हैं, जिसकी वजह से सेपरेशन होता है। फिर उसमें जब हम लोग आगे जाते हैं तो आगे हम लोग को मिलता है डिटेक्टर। डिटेक्टर का क्या काम होता है? डिटेक्टर वहां पर M plus, M one plus, M two plus, M three plus कौन सा चीज है, उसका मॉलिक्यूलर वेट कितना है वो डिटरमाइन कर लेता है। फिर जो सिग्नल आता है उसको भेज देता है एम्पलीफायर की ओर। एम्पलीफायर क्या होता है? मोहल्ले की चाची होती है, उसको क्या बोलता है डिटेक्टर पता है? भाई मेरे पास ना M plus, M one plus, M two plus आया है, किसी को मत बताना, ठीक है। जब वो किसी को मत बताना बोलता है ना, तो एम्पलीफायर मतलब जो मोहल्ले की चाची होती है उसका क्या काम होता है, वो पूरे मोहल्ले में बता देती है, अरे देखो उसके पास M plus, M one plus, M two plus आया है, उसके पास ये है, इसके पास ये है, लेकिन किसी को बताना नहीं है, ऐसे करके पूरे मोहल्ले को पता चल जाता है। तो एम्पलीफायर का यही काम होता है, पूरा एम्पलीफाई कर देता है, पूरी दुनिया को बता देता है, ठीक है। दुनिया को बता देता है तो फिर क्या होता है, आगे जाकर के रिकॉर्डर में होता है, रिकॉर्डर उसका पोस्टर छपवा देता है, ये एम प्लस है, ये एम वन प्लस है, ये एम टू प्लस है, ये एम थ्री प्लस है, इस तरीके से जब वो पोस्टर छपवा देता है तो हमारे पास उसका सिग्नल आ जाता है। अब यहाँ पर आपने देखा कि मैंने कई बार बताया कि यहाँ पर चार चैम्बर है, चार चैम्बर है, चार चैम्बर है, ढिंडोरा पीट दिया मैंने। तो इन चार चैम्बर में कुछ कुछ चीजें होती है, उसको भी जानना जरूरी है। तो चैम्बर वन जो होता है सैंपल वेपोराइजेशन चैम्बर, वहां पर सैंपल को वेपोराइज करने के लिए हीटिंग कॉइल होता है, मतलब स्लिट ए और बी के बीच में, और बी और सी का जो बीच का होता है वो आयनाइजेशन चैम्बर होता है, वहां पर होता है इलेक्ट्रॉन गन, जो टंगस्टन फिलामेंट का बना हुआ होता है, वो धाए धाए इलेक्ट्रॉन निकालता है और उस इलेक्ट्रॉन से फिर जो हमारे मॉलिक्यूल्स है वो एम से एम प्लस में कन्वर्ट होता है, आयनाइज होता है। उसके बाद स्लिट सी और डी के बीच में होता है आयन एक्सेलरेशन चैम्बर, वहां पर जो आयंस होते हैं ना M plus, M one plus, M two plus, उन सबको एक्सेलरेट कर देते हैं, धक्का मार देते हैं, बोला जाओ जाओ आगे जाओ करके, मतलब उनको एक वेलोसिटी प्रदान कर देते हैं, इस तर, इस तरीके से दौड़ा देते हैं।
और उसके बाद फिर स्लिट डी और ई के बीच में जो होता है मास एनालाइजर होता है, वहां पर क्या लगा होता है, मैग्नेट लगा हुआ होता है। जो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे लहराता है, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड वहां पर प्रोड्यूस करता है, उसकी वजह से जो मॉलिक्यूल्स है M plus, M one plus, M two plus, उसमें डिफ्लेक्शन होता है, ऐसे ऐसे डिफ्लेक्शन होता है, तो उनका जो पाथ है छोटा बड़ा हो जाता है, उसकी वजह से जो मॉलिक्यूल्स है उसमें सेपरेशन हो पाता है। अब हम लोग इसका वर्किंग देखते हैं। वर्किंग देखते हैं तो सबसे पहले क्या होता है, हमारे पास जो सैंपल होता है वो इंटर करता है स्लिट ए से। ये सैंपल गैस होगा तो डायरेक्टली इंटर कर जाएगा, यदि ये लिक्विड है तो वो सैंपल वेपराइजेशन चैम्बर में वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, और यदि सैंपल हमारा सॉलिड है तो उसको लिक्विड में डिसॉल्व करते हैं, फिर वो लिक्विड में डिसॉल्व करने के बाद सैंपल वेपराइजेशन चैम्बर में से वेपोराइज हो जाता है, उसका इवापोरेशन हो जाता है जो सॉल्वेंट है उसका। फिर वो पर्टिकुलर सैंपल या फिर एनालाइट हमारा चला जाता है आयनाइजेशन चैम्बर में। आयनाइजेशन चैम्बर में क्या होता है, आयनाइजेशन होता है, उसमें इलेक्ट्रॉन गन होते हैं, टंगस्टन फिलामेंट लगा होता है। टंगस्टन फिलामेंट वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है। जो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन मैंने बताया ना बहुत सारे, ये इस तरीके से जो इलेक्ट्रॉन है वो रिलीज करता है, इलेक्ट्रॉन का बीम। अब वो इलेक्ट्रॉन का बीम क्या करता है, जा करके जा करके उस पर्टिकुलर जो मॉलिक्यूल है उसमें बम्बार्ड करता है और उस पर्टिकुलर कंपाउंड या फिर मॉलिक्यूल के एम को एम प्लस में कन्वर्ट कर देता है, और फर्दर जो एम प्लस है वो M one plus, M two plus इस तरीके से फ्रेगमेंट होते हैं। तो यहाँ पर जो एम से एम प्लस में कन्वर्ट होता है इसको हम लोग बोलते हैं आयनाइजेशन। तो आयनाइजेशन के अलग अलग टेक्निक्स होते हैं। यहाँ पर जो मैंने आपको टेक्निक बताया that is जो इलेक्ट्रॉन का बम्बार्डमेंट के थ्रू होता है, इसको हम लोग इलेक्ट्रॉन आयनाइजेशन बोलते हैं। इलेक्ट्रॉन आयनाइजेशन के जो मैकेनिज्म के बेसिस पे हम लोग तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहला होता है गैस फेस। गैस फेस में आपका इलेक्ट्रॉन आयनाइजेशन आता है और दूसरा केमिकल आयनाइजेशन आता है। सेकंड इसमें होता है डिसॉर्प्शन मेथड। डिसॉर्प्शन मेथड में टोटल आपके पास तीन कैटेगरी होती है, फिर तीन आयनाइजेशन टेक्निक होता है। पहला होता है हमारे पास एफडी जिसको हम बोलते हैं फील्ड डिसॉर्प्शन। सेकंड होता है आपके पास एफ ए बी जिसको हम लोग बोलते हैं FAB, FAB means fast atom bombardment. और थर्ड होता है आपके पास माल्डी जिसको हम लोग बोलते हैं matrix assisted laser desorption ionization, MALDI, ठीक है। उसके बाद फिर इसमें जो थर्ड मैकेनिज्म होता है that is evaporative method. Evaporative method में अगेन चार आयनाइजेशन टेक्निक होता है। पहला इसमें होता है टीएसआई थर्मो स्प्रे आयनाइजेशन, दूसरा होता है इसमें ESI electro spray ionization, third होता है इसमें APCI means atmospheric pressure chemical ionization, और फोर्थ होता है एपीपीआई मींस एपी, एपीफिज नहीं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर फोटो आयोनाइजेशन। तो ये आयनाइजेशन टेक्निक है, सबके अलग अलग फायदे हैं, सबके अलग अलग डिसएडवांटेज होते हैं, फिर लिमिटेशंस होते हैं, ठीक है। उसका डिटेल्स और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो अब हम लोग चलते हैं अपने Instrumentation में वापस। अब क्या होता है, ये जो फ्रेगमेंट आयंस है, मतलब जो पॉजिटिव आयंस है M plus, M one plus, M two plus, ये आगे जा करके आयन एक्सेलरेशन चैम्बर में जाता है। आयन एक्सेलरेशन चैम्बर में 8 किलो वोल्ट तक, जिसको हम लोग 8000 वोल्ट बोलते हैं, उसका पोटेंशियल होता है। तो उस पोटेंशियल से जो हमारे पास मॉलिक्यूल है, जो भी पॉजिटिव आयंस है, वो एक्सेलरेट हो जाते हैं, ठीक है। वो आगे स्लिट डी की ओर एक्सेलरेट हो जाते हैं और अल्टीमेटली आयन एक्सेलरेशन चैम्बर से एक पर्टिकुलर वेलोसिटी लेकर के वो स्लिट डी में प्रवेश कर लेते हैं। कौन से? M plus, M one plus, M two plus. अब वहां पर मैग्नेटिक फील्ड होता है, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड होता है और इन सब मॉलिक्यूल के पास एक एक्सेलरेशन होता है। कहां पर से? आयन एक्सेलरेशन चैम्बर से एक स्पीड होता है, मतलब वो दौड़ रहे हैं ऐसे करके जोर जोर से दौड़ रहे हैं। जो जोर जोर से दौड़ रहे हैं तो इधर से आंधी तूफान चल रहा है, ठीक है, आंधी तूफान मतलब मैग्नेटिक फील्ड है वहां पर। मैग्नेटिक फील्ड में जब जोर से दौड़ रहे हैं, बहुत जोर से आंधी तूफान चल रहा है, तो वहां पर वो हिलना डुलना हो जाएगा, उनका जो पाथ है थोड़ा सा पाथ में डिफ्लेक्शन हो जाएगा, उनका जो रेडियस है वो थोड़ा बहुत चेंज हो जाएगा जो जा, जाने का है, ठीक है, वो बहुत सारा और इन डेप्थ चीज है, उतना में मैं नहीं जाऊंगा। तो एक इस, इस हिसाब से समझ लो कि वहां पर मैग्नेटिक फील्ड है, उस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से डिफ्लेक्शन होगा। तो जो बड़े मॉलिक्यूल है जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा है उसमें कम डिफ्लेक्शन होगा, जो छोटे मॉलिक्यूल है उसमें ज्यादा डिफ्लेक्शन होगा, जो बहुत छोटे है उसमें और ज्यादा डिफ्लेक्शन होगा। ये सिंपली वैसे ही कि बहुत ज्यादा आंधी चल रहा है, वहां हाथी चल रहा है तो हाथी को कम फर्क पड़ेगा पड़ेगा वहां इंसान चल रहा है इंसान और ज्यादा हिलेगा, वहां बकरी चल रही है बकरी हो सकता है उड़ ही जाए, ठीक है, बहुत ज्यादा आंधी चल रहा है तो, तो वो क्या होता है वेट के ऊपर डिपेंड करता है। हाथी का वेट सबसे ज्यादा है तो उसमें डिफ्लेक्शन सबसे ज्यादा होगा ड्यू टू आंधी। सिमिलरली मैग्नेटिक फील्ड है तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से सबसे कम डिफ्लेक्शन किसमें होता है, एम प्लस में होता है, ठीक है, क्योंकि इसका मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा है। तो इसके अकॉर्डिंगली मॉलिक्यूलर वेट के अकॉर्डिंगली यहां पर अलग अलग टाइम में वो पर्टिकुलर मॉलिक्यूल डिटेक्टर में पहुंचते हैं। इसको कैलकुलेट करने का एक फार्मूला होता है जो होता है एम बाई ई, इसी को हम लोग एम बाई जेड रेशियो बोलते हैं, मतलब मॉलिक्यूलर वेट डिवाइडेड बाय उसका जो चार्ज है, ई या फिर जेड को हम लोग चार्ज से रिप्रेजेंट करते हैं, एम बाई ई या फिर M by Z is equal to H square R square by two V होता है। एच स्क्वायर आपका मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करता है, मतलब एच मैग्नेटिक फील्ड के लिए होता है, आर वहां पर जिस रेडियस में वो वहां जिस कर्वेचर में जाता है उसका रेडियस होता है, और जो कैपिटल वी होता है वो अप्लाइड पोटेंशियल होता है जो आयन एक्सेलरेशन चैम्बर में अप्लाई होकर के आया। तो अल्टीमेटली ये सारे चीज M plus, M one plus, M two plus detector में आ जाते हैं। डिटेक्टर उसको डिटेक्ट करता है, एम्पलीफायर को दे देता है, एम्पलीफाई करके बताओ, ठीक है। तो मोहल्ले के चाची पूरा ढिंढोरा पीट देते हैं, एम प्लस आया, एम वन प्लस आया, एम टू प्लस आया, वो सारे चीज जब ये जो एम्पलीफायर है वो रिकॉर्डर को भेज देता है, रिकॉर्डर उसका प्रॉपर रिकॉर्डिंग करके दे देता है, मतलब हमारे पास स्पेक्ट्रम आ जाता है Mass Spectrometry में। और इस तरीके से किसी भी कंपाउंड का मॉलिक्यूलर वेट आप डिटरमाइन कर सकते हो Mass Spectrometry में, उसका फ्रेगमेंटेशन पैटर्न डिटरमाइन कर सकते हो। I hope आपको Mass Spectrometry बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। इसी तरीके का और किसी टॉपिक में वीडियो चाहिए होगा तो आप हमें बता सकते हैं। Thank you so much.